बहुत बहुत स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel Ashoka classes में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन को दबाकर अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आप तक पहुंचते रहे लेटेस्ट नोटिफिकेशंस।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Ashoka Classes में। आज हम देखते हैं बार के क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करते हैं। आपने दशमलव भिन्न को, डेसिमल्स नंबर को दशमलव भिन्न वाले नंबर्स जो होते हैं आपके, उनको सिंपल भिन्न में बदलना है। इसी प्रकार एग्जाम में बार वाले क्वेश्चंस को सोल्व करना भी आपसे पूछा जाता है। जैसे एग्जांपल्स की मैं बात करूं, 0.3 को भिन्न के रूप में बदलें। 0.3 को भिन्न के रूप में कैसे बदलेंगे, तो आपको करना क्या है, अगर मैं 0.3 को आपसे कहता कि दशमलव भिन्न में बदलें तो आप क्या करते हैं, 3 और पॉइंट के बाद जितने नंबर हैं उतने ही टाइम्स 0 पुट करते हैं। तो क्या मुझे इसके लिए भी ऐसा ही करना होगा? बार वाले क्वेश्चंस को आप कैसे सोल्व करें, क्या हम इसके लिए भी 3/10 लिखें? नहीं, ये ऐसे नहीं सोल्व होगा। तो देखिए नंबर्स को कैसे सोल्व करना है। बार वाले क्वेश्चंस के लिए जो भी संख्या आपको दी है उसको एज it is लिखना है, डिवाइड बाय पॉइंट के बाद जितने नंबर्स पे बार हैं उसके लिए आपको 9 लिखना है। अगर ये भिन्न कटती है तो काट दीजिएगा, 3 पे कैंसिल होता है, 3 1 जा 3 3 जा, तो आप कह सकते हैं 0.3 के ऊपर बार की जो वैल्यू है कितनी होगी, 1/3। एक और एग्जांपल लेके हम बात करते हैं। अगर आपसे कह दिया जाए इसकी वैल्यू क्या होगी, तो इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए जैसा मैंने आपको बताया 0 3 7 डिवाइड बाय बार के बाद जितने भी नंबर्स हैं, सॉरी डेसिमल के बाद जितने भी नंबर्स आपको गिवन हैं और जिनके ऊपर बार दिया हुआ है उतने टाइम्स 9, तो आप कह सकते हैं 37/999। अगर ये कैंसिल होता है तो कैंसिल कर दो, नहीं तो एज it is आप इसको रख सकते हो। एक और एग्जांपल, अगर इसी क्वेश्चन को मैं कहता 0.037, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो इसके लिए आपको क्या करना है, जैसा मैंने आपको बताया 37 पहले नंबर को विदाउट डेसिमल और जो भी विदाउट बार वाले जो नंबर है कंप्लीटली 37। अब जितने नंबर्स के ऊपर बार है उतने टाइम्स 99, और जितने डेसिमल के बाद नंबर बच गए विदाउट बार वाले उनके लिए मुझे जीरो लगाना है। जैसे डेसिमल वाले केस में आप जीरो पुट करते हैं, तो इसकी वैल्यू कितनी हुई 0.037, वैल्यू कितनी निकल के आया आपकी 37/990। एक और क्वेश्चन हम देखते हैं। अगर क्वेश्चन आपको दे दिया जाए 2.432 और 32 के ऊपर बार है, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो आपको क्या करना है, एज it is number को पुट करना है 2432 डिवाइड बाय 32 के लिए आपको दो नंबर्स के ऊपर बार है तो 2 बार 9। अब डेसिमल के बाद एक नंबर ऐसा है जिसके ऊपर बार नहीं है, इसके लिए आपको 0 पुट करना है। लेकिन ध्यान रहे, अगर डेसिमल से पहले कोई नंबर है तो आपको क्या करना है, अब जितने भी नंबर ऐसे बच गए जिनके ऊपर बार नहीं है, जैसे यहां से पॉइंट फिनिश हो गया 24, तो इसको माइनस कर देना है इसमें से 2 4, तो आप कहेंगे 2408/990। अब ये कैंसिल होता है तो इसको आप कैंसिल कर दीजिए, छोटा करके आप इसको लिख सकते हैं। तो एक और एग्जाम्पल्स इस तरह आप लेके कर सकते हैं। देखते हैं एक एग्जाम्पल्स एग्जाम में ये क्वेश्चंस कैसे फ्रेम होके आते हैं, और ये क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछा गया है। तो इसको कैसे सोल्व करना है, जैसा मैंने अभी आपको बताया, तो इसके लिए क्या होगा, 2/9, सिंबल प्लस का है, प्लस पुट कीजिए, इसकी वैल्यू होगी 3/9 प्लस 32 डिवाइड बाय 99। अब इन नंबर्स को आपने ऐड करना है। अब आपको पता है ये फ्रैक्शंस वैल्यू यानी भिन्न वाले नंबर को बाय एलसीएम आप ऐड करेंगे, डायरेक्ट आप ऐड नहीं कर सकते। तो 9999 का एलसीएम आ गया आपका 99, तो ये हो गया आपका 22 प्लस 33 प्लस 32।
तो ये हो गया आपका आंसर 87/99। और एग्जाम में मे भी आपको ये लिखा हुआ आ जाए 0.87, ऑप्शंस में आपको 0.87 के ऊपर बार भी मिल सकता है आंसर में, और आप 87/99 भी एग्जाम में आपको ऑप्शंस में मिल सकता है। तो इन क्वेश्चंस को आप ऐसे बड़ी आसानी से सोल्व कर पाएंगे। एक और एग्जांपल गिवन है आपको, देखते हैं 0.63 प्लस 0 प्लस 0.80 की वैल्यू क्या होगी। तो जैसा भी मैंने आपको बताया, सबसे पहले नंबर को without decimal without bar complete लिखिए, 63 upon W plus 37 upon 99 80 upon 99। अब आपको क्या करना है, एलसीएम लेना है, एलसीएम आएगा 99। और ये भी आपको पता है जब नीचे वैल्यू सेम होती है तो ऊपर वाली वैल्यू डायरेक्ट ऐड हो जाती है जब आप एलसीएम लेते हैं भिन्न वाले नंबर्स। तो कितना हो गया 180 अपॉन 99। अगर कैंसिल आउट करना चाहें तो आप इसको कैंसिल कर सकते हैं अगर होता है तो, अदरवाइज आप इसको ऐसे ही रख सकते हैं। तो ऐसे आप एग्जाम में बार वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करें। Thank you.